गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC mukhya sevika के रिजल्ट को लेकर कि अपडेट क्या है, नॉर्मलाइजेशन से किस शिफ्ट को फ़ायदा और किस शिफ्ट को नुकसान होने वाला है, कट ऑफ क्या रहने वाली है, DV के लिए रिजल्ट कभी भी जारी किया जा सकता है। तो हाँ, कल आपका एक नोटिस जारी किया गया था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, और ये नोटिस आपका था जो भी टोटल वैकेंसी थी उसमें से 126 जो वैकेंसी हैं उनको हाई कोर्ट के द्वारा होल्ड कर दिया गया है, और जो शेष वैकेंसी हैं उस पर जितनी शेष वैकेंसी बची 126 माइनस करने के बाद उन सभी वैकेंसी की अलग-अलग कैटेगरी में नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है उससे संबंधित कल नोटिस आपका जारी हो गया है। क्योंकि अब जितनी भी कैटेगरी थी उन सब में वैकेंसी कम हुई है, क्योंकि 126 जो पोस्ट है उनको होल्ड किया गया है, तो अब उस पर आपका जो रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नॉर्मलाइजेशन को लेकर कि नॉर्मलाइजेशन का से किस शिफ्ट को फ़ायदा और किस शिफ्ट को नुकसान होगा। तो अगर हम बात करें फर्स्ट शिफ्ट की, तो फर्स्ट शिफ्ट को नॉर्मलाइजेशन से नुकसान होने वाला है। फर्स्ट शिफ्ट को नॉर्मलाइजेशन से नुकसान होने वाला है आपके DV रिजल्ट में। और उसके बाद अगर सेकेंड शिफ्ट की बात करें तो सेकेंड शिफ्ट में की जितनी भी महिला अभ्यर्थी हैं इन सभी को सेकेंड शिफ्ट में फ़ायदा होने वाला है। तो फर्स्ट शिफ्ट में नुकसान और सेकेंड शिफ्ट में आपका फ़ायदा होगा, ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा अभी कि जो कट ऑफ है DV के लिए वो क्या होगी। तो आप अगर फर्स्ट सेकंड शिफ्ट के हैं तो आपको फ़ायदा मिलेगा, अगर आप फर्स्ट शिफ्ट के हैं तो आपको थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कि जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है। तो सबसे पहले unreserved category, E W S, E W S और ओ बी सी, तो DV के लिए इन तीनों की कट ऑफ आपकी सेम जाने वाली है। अनरिजर्व कैटेगरी, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी की जो कट ऑफ है वो आपको सेम देखने को मिलने वाली है DV रिजल्ट में। और ये कट ऑफ क्या हो सकती है, तो फर्स्ट शिफ्ट की अगर मैं बात करूं, फर्स्ट शिफ्ट की इन तीनों कैटेगरी में फर्स्ट शिफ्ट की जो कट ऑफ है वो क्या हो सकती है। तो फर्स्ट शिफ्ट में मैंने आपको बताया कि फर्स्ट शिफ्ट में नुकसान होगा, तो मतलब आपकी जो कट ऑफ है ये पचास से बावन, पचास से बावन के बीच रहने वाली है। यहाँ पे प्लस माइनस आप टू लेकर के चलिए। तो फर्स्ट शिफ्ट की मैंने आपके लिए बात कर ली, यहाँ पे तीन कैटेगरी, ओ, ओ बी सी और अनरिजर्व कैटेगरी और आपकी ई डब्ल्यू एस। और इन्हीं तीनों कैटेगरी में अगर मैं सेकेंड शिफ्ट की बात करता हूँ, सेकेंड शिफ्ट वालों की बात करता हूँ, तो सेकेंड शिफ्ट में अगर 48 से 50 के बीच में है, यहाँ पर भी आप प्लस माइनस टू लेके चल सकते हैं। 48 से 50 के बीच में है सेकेंड शिफ्ट में, तो DV में DV इन अब जितने भी सेकेंड शिफ्ट के अड़तालीस से पचास में है इन तीनों कैटेगरी में, तो इनको DV के लिए कॉल आ सकती है। आपका DV के DV में DV की जो रिजल्ट जारी होगा उसमें आपका नाम हो सकता है।
तो ये आपकी कट ऑफ हो गई E W S, O B C और अनरिजर्व कैटेगरी की फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में, क्योंकि इनकी जो कट ऑफ है वो इक्वल जाने वाली है। उसके बाद एस सी एस टी की अगर हम बात करें तो एस सी एस टी की जो कट ऑफ है वो आपकी एस सी कट ऑफ आपकी फोर्टी से फोर्टी टू के बीच में, प्लस माइनस टू मानकर यहाँ पर भी चल ले लीजिए आप। एस टी की अगर बात करें तो थर्टी एट से फोर्टी के बीच में रहने वाली है। तो ये आपकी कैटेगरी हो गई एस सी एस टी की, और आपकी E W S, O B C और अनरिजर्व कैटेगरी की मैंने बता दी। तो अब क्योंकि रिजल्ट कभी भी आपका जारी हो सकता है तो बस धैर्य बना करके रखिए। आपका अगर हैं इतने मार्क्स तो आप ज़रूर DV, DV आप करवाएंगे अगर इतने मार्क्स हैं आपके, जो कट ऑफ मैंने आपको बताई है। तो ये आपका मुख्य सेविका संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो था। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।